हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्तों महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों Mukesh mahendra education channel पर। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 12 इतिहास की। ठीक है, कक्षा 12 इतिहास हमारा चैप्टर नंबर रहने वाला है, बारहवां चैप्टर है दोस्तों औपनिवेशिक शहर। हमारे चैप्टर का नाम क्या है दोस्तों? औपनिवेशिक शहर। औपनिवेशिक शहर ये हमारे चैप्टर का नाम है दोस्तों। तो ये जो चैप्टर है दोस्तों ये आपके कितने नंबर का है? तो ये चैप्टर आपके पाँच नंबर का है। इस वीडियो को देखने के बाद आपके पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे दोस्तों। ठीक है, और मैं दावे के साथ कहता हूँ दोस्तों इनमें से क्वेश्चन जरूर आएंगे। ठीक है, देखो पंद्रह क्वेश्चन तो मैंने लिए हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, और पाँच छः या सात क्वेश्चन ऐसे हैं जो बड़े क्वेश्चन हैं, तो आप सभी को अच्छे से इनको याद करने हैं। ठीक है, औपनिवेशिक शहर दोस्तों मैं ब्लू प्रिंट के अनुसार आपकी तैयारी करवा रहा हूँ। ठीक है, ब्लू प्रिंट के अनुसार तैयारी करवा रहा हूँ। ये आपका बारहवां चैप्टर है दोस्तों। ठीक है, इससे पहले ग्यारह चैप्टर मैंने करवा दिए हैं, आपको प्लेलिस्ट में क्रम से मिल जाएंगे दोस्तों। तो आप देखिएगा प्लेलिस्ट में जाके अलग-अलग वीडियो आप देख सकते हैं, मेरे सभी डाल रखे हैं सभी चैप्टर वाइज। ठीक है, तो आज हमारा बारहवां चैप्टर है दोस्तों, और जो मेरे साथ तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, बिल्कुल आपके हिस्ट्री के अंदर सौ में से सौ नंबर आएंगे। और मैं बात करता हूँ पॉलिटिकल की, तो पॉलिटिकल के अंदर भी मैंने चार चैप्टर तक करवा दिए हैं और कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, और बाकी पूरे चैप्टर में करवा दूंगा और ज्योग्राफी के अंदर भी करवाएंगे। ठीक है, तो आप लगे रहिएगा दोस्तों, मेहनत करते रहिएगा और जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूँ उनको अच्छे से याद करते रहिएगा। तो आज का काम आज ही करना है, आज हमारा बारहवां चैप्टर है तो इसे तुरंत याद कर लेना है। ये सभी क्वेश्चन मोस्ट है, याद कर लेना। ठीक है, तो दोस्तों पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय जनगणना का पहला प्रयास कब किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये ज्योग्राफी के अंदर भी पूछा जाता है। तो बिल्कुल ये क्वेश्चन अपने औपनिवेशिक शहर इस चैप्टर के अंदर दे रखा था, तो बीच में से मैंने बनाया ये क्वेश्चन मोस्ट है, जरूर आ सकता है दोस्तों कि अखिल भारतीय जनगणना का पहला प्रयास कब किया गया? तो अठारह सौ बहत्तर में किया गया था। लेकिन अगर आपको पूछा जाए कि संपूर्ण जनगणना कब हुई, तो संपूर्ण जनगणना हुई थी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। कब हुई थी? अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। चलो देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा, ये भारत में प्रथम रेल कब चली? भारत में प्रथम रेल कब चली? तो भारत में प्रथम रेल चली थी दोस्तों अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। मुंबई से ठाणे के बीच दोस्तों भारत में जो है वो प्रथम रेल चली थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। चलो दोस्तों ये भी मोस्ट है, याद कर लेना, एक नंबर वाले क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। दक्षिण भारत के दो नगरों के नाम बताइएगा। तो कांचीपुरम और मदुरई ये दक्षिण भारत के दो महत्वपूर्ण नगर हैं। ठीक है, आगे दे रखा है चौथा क्वेश्चन की डच और कस्बा से आप क्या समझते हैं? एक शब्द है डच और एक है कस्बा, इन दोनों शब्द से क्या तात्पर्य आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर डच की बात करें तो नीदरलैंड तथा हॉलैंड के निवासियों के लिए दोस्तों डच शब्द का प्रयोग किया गया है। ध्यान रखना, नीदरलैंड तथा हॉलैंड के निवासियों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? डच शब्द का प्रयोग किया गया है। जबकि कस्बा शब्द की बात करें तो ग्रामीण अंचल में एक छोटे से नगर को कहते हैं कस्बा। ठीक है, तो ये दोनों पता होना चाहिए डच और कस्बा का क्या मतलब है। ठीक है, चलो देखते हैं अगला पांचवा क्वेश्चन।
आपके सामने पांचवा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बोर्ड परीक्षा में छप सकता है। इस क्वेश्चन को ध्यान रखना, अच्छे से याद करके चले जाना है। देखिएगा व्हाइट टाउन और ब्लैक टाउन से आप क्या समझते हैं? व्हाइट टाउन और ब्लैक टाउन से आप क्या समझते हैं दोस्तों? तो उत्तर आप लिखेंगे कि व्हाइट टाउन, व्हाइट टाउन जो है ये अंग्रेजों की रहने की बस्तियों को कहा जाता है। व्हाइट टाउन किसे कहते हैं दोस्तों? अंग्रेजों की रहने की जो बस्ती होती है उसे व्हाइट टाउन कहते हैं। जबकि हाँ, इसी में बताया गया है कि अंग्रेज गोरे थे इसलिए व्हाइट टाउन कहते थे। अंग्रेजों का जो रंग रंग था वो कैसा था दोस्तों? गोरा था, तो इसीलिए इन्हें व्हाइट टाउन कहते थे और अंग्रेजों की बस्ती को कहते हैं व्हाइट टाउन। यहाँ जीवन की सभी मूलभूत ज़रूरतें पूरी की जाती है, यानी इनको जो भी कुछ चाहिए सब इनकी जो आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है, इनको जो चाहिए वो सभी मिल जाती है, मूलभूत आवश्यकता की पूर्ति हो जाती थी। ठीक है, यहाँ जीवन की सभी मूलभूत ज़रूरतें पूरी की जाती थी। तो ये ध्यान रखना, व्हाइट टाउन आप समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं ब्लैक टाउन का क्या मतलब है। ब्लैक टाउन का मतलब है दोस्तों, आप देखेंगे तो ब्लैक टाउन यहाँ पर है दोस्तों, भारतीयों की रहने की बस्ती को कहा जाता है। भारतीयों के रहने की बस्ती को क्या कहते हैं? ध्यान रखना, ब्लैक टाउन कहते हैं भारतीयों के रहने की बस्ती को। और ब्लैक टाउन अंग्रेज हीन दृष्टि से देखते थे, यानी ब्लैक टाउन को दोस्तों अंग्रेज जो है, ठीक है, व्हाइट टाउन, ये अपने ब्लैक टाउन को हीन दृष्टि से देखते थे तथा इसे गंदगी एवं अराजकता का केंद्र मानते थे। ठीक है, तो गंदगी एवं अराजकता का केंद्र मानते थे ब्लैक टाउन को। तो ये ध्यान रखना, व्हाइट टाउन और ब्लैक टाउन क्या है दोस्तों, तो ध्यान रखना ये प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से देख सकते हैं, ये व्हाइट टाउन हो गया और ये ब्लैक टाउन हो गया। चलो देखते हैं छठा क्वेश्चन। मैं थोड़ा जल्दी में करवा रहा हूँ दोस्तों ताकि आपका भी टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। छठा क्वेश्चन है आपके सामने कि पहला हिल स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ? ठीक है, पहला हिल स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ, इसका क्या उद्देश्य है, क्या महत्व है इसका पहला हिल स्टेशन का। तो पहला हिल स्टेशन की सबसे पहले बात कर लेते हैं कि स्थापना कब हुई थी। तो गुरु का युद्ध के दौरान इसकी स्थापना हुई 1815 16, 1815 से 16 तक चला था ये गुरु का युद्ध। तो गुरु का युद्ध के दौरान इसकी स्थापना हुई थी पहले हिल स्टेशन की। और ये कहाँ स्थापित हुआ, तो इसकी स्थापना हुई थी शिमला के अंदर। ठीक है, अब देखिएगा इसका महत्व क्या है। तो ये हिल स्टेशन फौजियों के ठहरने, सरहद की चौकसी करने और दुश्मन के खिलाफ हमला बोलने के लिए महत्वपूर्ण था। तो ये ध्यान रखना, पहला स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ, ठीक है, और इसका क्या महत्व है। तो ये प्रमुख आपको ध्यान रखना कि यह हिल स्टेशन फौजियों के ठहरने और सरहद की चौकसी करने और दुश्मन के खिलाफ हमला बोलने के लिए महत्वपूर्ण था। तो ये भी क्वेश्चन मोस्ट है। चलो देखते हैं सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन है आपके सामने कि कोलकाता में लॉटरी कमेटी क्या है। ठीक है, कोलकाता में लॉटरी कमेटी क्या है? तो कोलकाता में लॉटरी कमेटी बेचकर नगर नियोजन के लिए धन इकट्ठा करती थी। ठीक है, और लॉर्ड वेलेजली के जाने के पश्चात कोलकाता के नगर नियोजन का कार्य सरकार की सहायता से लॉटरी कमेटी ने ही किया था। तो ये है लॉटरी कमेटी, ये भी क्वेश्चन याद ध्यान रखना है। चलो देखते हैं अगला आठवां क्वेश्चन है आपके सामने कि मुगलकालीन नगर क्यों प्रसिद्ध थे या मुगलकालीन नगर क्यों प्रसिद्ध हैं। तो उत्तर आप लिखेंगे इस तरीके से। पहला पॉइंट कि सोलहवीं व सत्रहवीं शताब्दी में मुगलकालीन नगर जो है वो मुगलकालीन नगर शहर, मुगलकालीन नगर जो है वो प्रसिद्ध थे, ठीक है। यहाँ पर शहर मैंने लिख दिया है। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में मुगलकालीन नगर जो है वो प्रसिद्ध थे। अब क्यों थे वो देखिएगा, प्रसिद्ध इसलिए थे क्योंकि आगरा है, दिल्ली है व लाहौर, ये प्रशासन व सत्ता के बड़े बड़े केंद्र हुआ करते थे, ठीक है, इसलिए जो है वो मुगलकालीन नगर प्रसिद्ध थे। तीसरा पॉइंट दे रखा कि विशाल भवन अपनी शाही शोभा व समृद्धि के लिए प्रसिद्ध थे, ठीक है, बड़े बड़े भवन थे, विशाल भवन, तो भवनों की भवनों की वजह से भी प्रसिद्ध है। इसके अलावा दोस्तों आगरा और दिल्ली, लाहौर जो है प्रशासन वहाँ पर सत्ता के बहुत बड़े बड़े केंद्र थे। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं कि मुगल का नगर क्यों प्रसिद्ध है, तो पॉइंट बाय पॉइंट आपको बनाते हुए इस तरीके से चलना है। चलो देखते हैं नवा क्वेश्चन। नवा क्वेश्चन है दोस्तों कि मिर्जा गालिब कौन था? मिर्जा गालिब कौन था? तो उत्तर आप लिखेंगे मिर्जा गालिब। मिर्जा गालिब एक प्रसिद्ध शायर था, ये पहले पूछा गया है, ध्यान रखना। मिर्जा गालिब जो है वो प्रसिद्ध शायर था। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटिश सेना द्वारा दिल्ली पर अधिकार करने के पश्चात वहां के लोगों को गतिविधियों का वर्णन किया था, ठीक है, तो ध्यान रखना ये मिर्जा गालिब। चलो देखते हैं अगला दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना दोस्तों। हिल स्टेशन के चार महत्व बताइएगा कि कौन कौन से हिल स्टेशन के चार महत्व हैं। तो ये चारों महत्व मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि मृद एवं ठंडी जलवायु, ठीक है, हिल स्टेशन का पहला महत्व है कि मृद एवं ठंडी जलवायु है। दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं कि अंग्रेज यूरोपियों के लिए आदर्श स्थल थे, ठीक है, अंग्रेज व यूरोपियों के लिए हिल स्टेशन, हिल स्टेशन जो है वो आदर्श स्थल है। तीसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं कि यूरोप की जलवायु से मिलती जुलती जलवायु है, ठीक है, हिल स्टेशन की जो जलवायु है वो यूरोप की जलवायु से मिलती जुलती है। चौथा पॉइंट आप लिख सकते हैं कि सेनेटोरियम के रूप में विकास हुआ। तो ये इस तरीके से आप चार पॉइंट लिख देंगे कि हिल स्टेशन के चार महत्व बताइएगा। तो ये क्वेश्चन भी मोस्ट है, आ सकता है। अब दोस्तों ये तो प्रमुख हमने दस क्वेश्चन देखे जो कि थोड़े बड़े भी थे। अब देखते हैं दोस्तों एक एक नंबर वाले क्वेश्चन जो और पूछे जा सकते हैं आपको, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मैंने पेज में लिखे हैं, तो ये सभी जो क्वेश्चन है ये एक एक नंबर वाले क्वेश्चन है। सबसे पहला यहाँ पर मैंने जो क्वेश्चन लिया है मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको स्पेस नजर आए, ठीक है। अब देखिएगा, भारत में प्रथम फ्रांसीसी बस्ती कहाँ कहाँ थी? भारत में प्रथम फ्रांसीसी बस्ती कहाँ थी? तो भारत में प्रथम फ्रांसीसी जो बस्ती है दोस्तों ये अपने पांडिचेरी में थी, ध्यान रखना पांडिचेरी में, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों देखो ये क्वेश्चन जो है ये आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चार ऑप्शन आपके सामने दिए जाएंगे, ठीक है। मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापारिक संबंध स्थापित करने वाला था तो पुर्तगाली, ठीक है। फोर्ट विलियम की प्रे, प्रेसिडेंसी किस वर्ष अस्तित्व में आई? तो ये आई थी सत्रह सत्रह सौ ईस्वी में, ठीक है। इसके बाद देखिएगा चौथा क्वेश्चन है कि सूरत में सर्वप्रथम अपना कारखाना स्थापित किया। सूरत में सर्वप्रथम अपना कारखाना स्थापित हुआ किया अंग्रेजों ने, यानी सूरत में सबसे पहले कारखाना किसने स्थापित किया? तो अंग्रेजों ने किया था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला पांचवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि भारत में रेलों का प्रचलन किस अंग्रेज अधिकारी के समय हुआ था? भारत में रेलों का प्रचलन किस अंग्रेज अधिकारी के समय हुआ था? तो लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? तो सूरत में की थी। प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? सूरत में। सात टापुओं का शहर किसे कहा जाता है? तो मुंबई को। मुंबई जो है इसे सात टापुओं का शहर कहा जाता है। आठवां है कि सिविल लाइंस क्या थे? सिविल लाइंस क्या थे? ये भी मोस्ट क्वेश्चन है। तो औपनिवेशिक काल में सिविल लाइंस वे नए शहरी क्षेत्र थे।